अस्तुलामुलाइकुम आज की हमारी वीडियो ताथ की जमात के लिए हैं सफ़ा नंबर 89 पर असरत पुन्हानी के उद्वान से आपका यह सबक है जिसका सबसे पहले हम फुरासा देखेंगे तो आसे में सबसे कहले हैं आप जो पाइंट देख रहे हैं सेयद फद्लुहसन यह सेयद फद्लुहसन जा है यह मौलाना असरत महानी का नाम था और हवसरा दिन का धखलुस था धखलुस वो नाम होता है जिस नाम से कोई शायर या कोई अजीद कोई मुसलिख मरशूर होता है एक नाम तो हर इंसान का होता है जो बच्पन में उसके वालदायां रख देते हैं तो बच्पन का नाम का फदूर हसन था और क्योंकि सेद फदूर हसन इनका नाम था और तखलुस इनका रख लिया था अस्रत हसरत के नाम से यह मश्कूर हुए और पैदाई शिंग की अजबा मुहान में हुई थी दुफ्तर पर्देश में इस एद्बार से मुहानी तो हसरत मुहानी के नाम से यह जाने जाते हैं कि अट्वाइश शित्तर में पैदा हुए यह काम्यार शायर की दे सहाफी की दे सहाफी उसे कहते हैं जो आपार और निकालता है रिसाले निकालता है तो सहाफी क्यानाता है कि स्यासदा यानि स्यासद के सहलेने वाले और मुझाहिद आजादी मुझाहिद आजादी के मुझाहिद करने वाले जदन जयैंद करने बाले कोशिश करने वाले जड़ाएद करने वाले अंद्लणासने 1747 से वेले आपको पता ही थिया कि हमाराम इंडू पर हॏक मत करते थे तो यह लिए अपने मुल्क को आजाद कराने के लिए बहुत से लोगों नहीं बहुत से कुर्बानिया दी। इंदू और मुसल्मानों में में जुलकर इस आजादी की लड़ाई में हिस्सा लिया और अपने तोर पर कोशिश की केमरेज हमारा मुल्क इंदूस्ताद छोड़कर सरे आएं हमारे मुल्क को आजाद कर दें इस आजादी की लड़ाई में इससा लेने वाले मुझाईदे आजादी के लाते हैं मुसल्मानों ने भी बहुत जादा पुर्बान किया दी पूरी में हासत मुहाली का नाम जाहिए सरे फैरिस्त हैं इकिदाई तालीम अपने घर के आसपास पत्यपुर बगारा में हासिल की और दिरेशन के रिए में के लिए अलिगर मुसल्म निवर्सिटी में दावना ले लिया अलिगर मुसल्म निवर्सिटी में ही इन्होंने अपने बाग्याना ख्यालात का इन्हार किया यानि अग्रेदों के खिराफ तहकी को महिस्ता लिया इसी की विए से उन्हें कौली से निकाल दिया गया किराई के मकान में रहने लगे यह 1903 का साथ था जब अस्तप महानी की शादी इनकी भेह से हुई जिनका नाम शाद निसा बेगम था जो एक बहुत ही हुसाबन बाहिमत बड़ी लिक्की और मुस्तफिल लिजाज खातुरी थी 1903 में हसरत में एक इल्मी और अद्बी रिसाला निकारा इल्मी रिसाला जिसमें इल्मी मदामीन हो और अद्बी अबसे मतालियत मदामीन उस विजादे में होते थे और इसमें सियासी मदामीन की शामिली के जाते थे यह 1903 इसमें जारी किया और यह उनका रिसाला आखरी उ होने मुखला अगर्वी और स्यासी मंदामी इसमें शाय होते थे जिसमें जाहिर सिपाते अंग्याद हुप्मत की मुखालफत वाले मंदामी भी होते थे और इसी के वैसे 1908 में हस्त मुहाली को दो सारी के लिए जेल गरी दिया हुए हुआ है यह आज के दमारे के 500 रुपए नहीं बनके उस दमारे यह 500 रुपए हैं जब मेरे ख्याल से अगर कुछ नहीं कुछ नहीं तो 500 रुपए की एहमियत तक्रीम पचाहँ हजार के बराबर बहुए यह शाहिए इसे भी कुछ जादर रिहाई के बाद हसरत के स्याहिए खयालाद में और उस दमारे में सौदेर्शी तहरीक शुग हो चुकी थी हिंदुस्तानों ने अग्रेदों जिलाफ बहुत सी तहरीके शुगीं बहुत सी तहरीके चलाईं किली में एक सौदेर्शी तहरीक थी। आपको पता है के अग्रेदों ने जो यहाँ पर हुकमत की पर ज़्याद करने की आप यहां लाकर बेचते थे और यहां से कच्चा माल, कॉटन वगएरा और नील की तमाम चीने अपने मुल्ट पर ले आके थेुए उनकी एक इस फाइदों को रुप्सान पहुंचाने के लिए यह उन्हें कमजोर करने के लिए इंडुसाथ ने सौधेशी तहरी शूर की सौ वर्च के लिए जगह जगह इस्टोर कायम किए गए असरत महानी ने भी अरीगप दे शौधेशी शूर ठोला जो बहुत कामी आने के साथ चला फिर 1920 में अज़र्द मानी अलिगर्ट फोड़कर कानफूर्शिक दोगए कानफूर्श से ले गए और मामुने एक सब्सक्राइब किया इसका मकसद अपने मुल्क की बनाईवी चीदों लोगों को देना लोगों याद फरोफ्त करना और इसके लिए लोगों को अहमादा करना कि वो बाहर की ज़िक्षिदों को छोड़कर अपने मुल्क की बनीवी चीदें इस्तिमाल करें हस्त मानी के मिलाद में बहुत साथ ही थी प्रेंस हैं बहुत जादा साधा अंग्रेद इनको एक बहुत बड़ा बागी समझते थे अंग्रेद की मुखालफत करने की वज़ा से हस्त मानी कई बार जेल में और ने बहुत जादा बरिशानियों को सामना करना पोड़ा अपने मुल्क को आदाद कराने की तहरीक में इस तरनेने की वज़ा से अब धन्माना आता है 1921 का कॉंग्रेस का हिलास का हैं दबाद में वहां सबसे पहले मुकमल आदादी की आवाज उठाने बारे हस्त महानी थी इससे पहले मुकमल आदादी की तहरीक किसी ने नहीं जहां पर महात्मा गांदी और हकीमत बलखान फिरीक मौदूद थे उन्होंने इसकी मुखालवत की रहे कि इसके बावजूद हस्त महाली ने मुकमल आदादी की आवाज उठाए क्या में मुकमल आदादी चाहिए अंग्रेस हतारा फुल चोड़ पर चले जाए आपर फुल जेल से आए तो कॉब्रेस के बिए मुस्लिमीग और अम्यूस पार्टी से नापा जोड़ लिया 1942 में हस्त मुस्लिमीग के माइद्धी के हैस्त से कामपूर से यूपी असंबली के मिंबर चुने गए और पार्लिमेंट के मिंबर हो गए उसे समयने में हिन्दूस्तान का आइन लिखा ला रहा था जिस पर हस्त लुआने ये कहकर दस्तख़ब करने से इम्कार एच्छा मेरेखशोत कि दाभिर नहीं है वह ताभू नहीं है जिसके लिए मैंने असड的話 एकाथ ता जिसके लिए एन शामिक थी एक वाकिया याद आता है कि हज़रत महानी अपने घर में बैटे पे मुश्रिक रही थे उसके ऋपर उनके सौदागर जो उनके दोस्तृ थे हर रहा था बेटे पिछे एक निकालके और नुक। और उनकी डेस्क ती जिस पर रख करो डिख रहे थे, मून की डली से थोड़ा सा गूद खा लेते, सौधागर सहाब या खामुशी से देखते रहे, जब उनसे जबत ना हुआ, तो अर्ज किया कि आप क्या खा लेते हैं, कुछ खादी मोगी अता हो, हज़र दे बर्दे के पी जा लोग वकिरोवा खाना, तुम रजिस्क ना खा सब होगे, सौधागर आप दीदा हो गए, यानि उनकी आप उनकी आप में आशु आगए, आज पीसरा भापा है, शुक्र है, सुखी वोटी महस्तर आगई, बड़ी तस्कीन हो गई, यह हालग का हस्कुरत का, और कि मुशायर के साथ आने जाने का खर्श भी देते थें तो एक मुशायर में जब हो गए तो उनको मुटावर ने खिद्मत में लिफाबा पेश किया, उन्हें फॉरण कह दिया मुझे सखर का खर्च नहीं चाहिए, मैंने सखर में कुछ खर्च नहीं किया, एक गाड जो है मुझे अपने साथ डिक डे में बिठा कर ले आया, डियल्वे का गाड जो होता है, टिकट मैंने खरीदा ही नहीं, वो गाड आज वापस जा रहा है, और मुझे अपने साथ वापस दे जाएगा, मुंतदीमीन ने बहुत कहा, लेकिन वो इंकार पर अले रहे और बोले, जब मैंने टिकट पर कुछ कुछ खर्ची नहीं किया, तो आप से खर्जा पनेने का क्या सवाद है, ये इमांदारी का गए थे हाँ, हसरत मानी, तो हसरत ने वो कंबल इस ख्याल से नहीं ओड़ा कि ये विदेशी माल है, यानिके इंपोर्ट सामाने बाहर का माल है, क्योंकि वो सौदेशी तहलिक से वापस्ता थे, इस वए से उनों में कंबल नहीं ओड़ा, रात भर सरदी में कापते रहे, औ कंबल नहीं ओड़ा, खाला है कि उसमत उनको कोई नहीं देख रहाता, चाहते हैं तो कंबल वड़ सकते थे, लेकिन उनों नहीं नहीं ओड़ा कंबल, इस ख्याल से कि ये सौदेशी माल है, बिदेशी माल है, इंपार कंबल है, हसरत में पूरी हिंदेगी जाहरो, और बाब में दफन हैं, तो ये एक सच्चे महिंगा पतन के बारे में कुछ चंद बाते थीं, जो हमें समझनी चाहिए, और सोचना चाहिए कि ऐसे ऐसे इंसान हमारे भीप में घुज़रे हैं, कि इस खदर सच्चे और बेलास, इसके बाद हम इसके कुछ सवाल और जवाब परेंगे, खुलासा यहीं करता इसका, इस तबाब के सवाल जवाब, सबख हमारा शुरू होता है, सफ़ा नम्बर 18 सेफ, जहां शुरू में सजद फद्लहस्द नाव, यह वैसे मिशारे के लिए आपको लिख देता हूँ यहां पर, सफ़े के शुरू में और सफ़े के और इसी सफ़े पर सबसे नीचे लाइन हैं, जिसमें बलाविन शाय होते थे, इस सफ़े से जार सवाल हैं हमारे, जो आपको एक के वाले सवाल लिखकर उसके जवाब लिखने हैं, और बीज में दो लाइन का फास्ता आपको छोड़ना है, सबसे पहला सवाल है, जिसके मानी के उसवाब, जब उन्होंने शायरी श्मू कर दी थी, शेयर कहरा श्मू कर दिया था, जो लाइन चोड़ते हैं, जवाब के बाद हस्ता मानी की शादी किस से हुई है, उन खातूम का क्या नाम था, इन से हस्ता मानी की शादी हुई, इस सवाब लिखकर दो लाइने च के जवाब में जवाद नम्बर चार उर्दय मौला में किस किसम के मदामी शाया होते थे इसके बाद अग्ला सवाई सफ़ार नम्बर अस्ती यहां पहरी लाइन से हैं फुस्वसर मिसल्मानों की और आखरी लाइन में देखिए नीचे लिकावा है इंदुस्तान के पहने मिज जाइदे आदादी थे इस सफेसे हमें चार सवाल करने हैं सवाल नम्बर 5 न्योंश्तो आठ ने हसलत को इंदुन साजिके ने जेल भेजा गया सवाल नम्बर 6 सॉदर्षी टारीप ता श्यामत नंब था सवाल नम्बर 6 अंग्रेया हसलत महानि को क्या समझते थे अग्रेलों के नस्दिग थिज्रद्मानी कैसे थिए ? क्या थे ? क्या आलाइक थिए ? हईसरतमानी के बारे में उलते ? सवाल नम्र आठ, हजड़त महानी ने मकमल अरादी की खरारदाद कब और कहां पेश की? मकमल अरादी की जो खरारदाद पेश की थी हजड़त महानी ने, और कौन सा मौका था? कहां पर ये खरारदाद हजड़त महानी ने पेश की? च्पाहे। को और अदा सिर से सब्सक्राइब डेंगे है। सब्सक्राइब करने से क्या कर दिया हुआ कि इंदुस्तान का उसके पर साहिम करने से इंदुस्तान का उसके लिए उन्हें क्या कहा इसके लिवाब को इसी सविक्षा भी जायेगा सबस्ते हो पर काल नंबर सवाल नंबर के धार कि लिवार की आप निदे के लियाए थे इनके आपनी आसवा गए इसके आखे खुझान के खुझे आप कि ऐसंद्न है कि ऐसंद्न कि में पना डिया है उन्होंने कि था उन्होंdar को मिलाद्था टारूं के यूंद लिimana कि शुच्छ के शित कर सुनद्धा, इस आध़र ममजाम दिएंग WordPress, CSide RGねologistन अपने एक गोस्त और सबसे नीचे आखी में सबक के आखी में है मुईत्य बतन के दूने है सवाल नमबर 13 इसमें से कारागी की सब्दी में भी हस्रत है कि इम्दी कंबल तू नहीं होड़ा बहुत जाला ठंड पारिटी हस्रत की पास कंबल लिखा कि इम्दी कंबल लेकिन हस् जाएगा वो देखकर लिखे हैं यहांपर सवाल नमर 14 असद महाने ने पुरी जिन्दीगी किस तरह ब्लादी इसके बाद साफ आखरे सवाल है सवाल नमर 15 असद महाने का इंतिकाल कब हुआ इस तरह यहां आपकी सवाल जवाब पूरे हुए अब अगरी कॉपी जो है रहा अपनी City ग्राइमर की कॉपी में की काहें कि चाम कर रहे हुआ है सबसे पहले तो हर्प सबसे पिर सभ्च का नाम दुरुत इंत इपर अब ऋकर सभ्ण घंड में सब hmقं का नाम दूर गैए heum है उन जुनियों को आपको पढ़ना है और पढ़ना है कि जुड़ सबख की अध्बार से ए दूसरा काम है मुतदाद अलफाज कुछ अलफाज दे हुए हैं उसके मुतदाद निकने हैं आपको इस तरह से आपके बना लिए कौनम स्केल से इस तरह से लिए काम करने हैं आपके मुतदाद अलफाज का बहुत आसान अलफाज है आपके मिजदाद लिक सकते हैं तीसरा काम को करना एंद हो रफजों को अपने लिए कदा बनाने मुद्री और अपने ने कर रखर से क्याएं प्यों में इसतही है और पर आशाये काम बहुत सभीकरे के साथ साफसुना कीजिए, अगर राइटिन आपकी अच्छी नहीं है तो रोजादा एक प्रेज राइटिम कीजिए, इम्ला दिखिए, आपकी राइटिम भी सुदर जाएगी, और इम्ले की जो अलतिया है वी आहिस्ता हिस्ता दूर हो जाएगी, ।ृ बहुत भी आहिใ pan स дело, कर दो बहुता। वका है तो जाएगी, आपकी राइटिम उनले कीजिए, अला है कि आपकी अमकी मना पेका मरेणuestaई खर एक घंजले के राइटिम की जेता।ू ये एकि जेता।ूत आपकी मांपटा स्ज़ग्ट टूर म.